अस्सलाम वालेकुम गाइस, तो कैसे हैं आप सब लोग। आज हम यहाँ पे करने वाले हैं CS601 की मिड टर्म की preparation करेंगे और यहाँ पे हमने लेक्चर वाइज जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ना उन सब के यहाँ पे नोट्स बनाए हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे आपके शॉर्ट क्वेश्चंस, लॉन्ग क्वेश्चंस और mcqs सबको कवर किया हुआ है और सब चीज़ों को लेक्चर वाइज यहाँ पे कवर किया हुआ है। तो let's start करते हैं हम अपनी वीडियो को। यहाँ पे हमारे पास इंट्रोडक्शन करेंगे हम डाटा कम्युनिकेशन का। यहाँ पे लेक्चर वाइज सारी चीज़ें, अगर आपको ये पूरी फाइल चाहिए तो आप व्हाट्सएप के ऊपर कॉन्टैक्ट करें, आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। बट एक छोटी सी शर्त है कि आपने जो वीडियो वो 10 मिनट की देखी और चैनल को सब्सक्राइब किया हो, ठीक है। आप मुझे करें, कमेंट करें, कॉन्टैक्ट करें तो आपको जितनी भी फाइल्स आपकी चाहिए होंगी ना तो आपको मिल जाएंगी हर सब्जेक्ट की। तो let's start करते हैं हम अपनी वीडियो को। यहाँ पे हमारे पास introduction to data communication lecture number 1 के अंदर है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट हमारे पास कम्युनिकेशन क्या चीज़ होती है, शेयरिंग ऑफ इंफॉर्मेशन। इंफॉर्मेशन को शेयर करना जो होता है हमारे पास कम्युनिकेशन होता है, ठीक है। अगर जब हम इंफॉर्मेशन को एक जगह से दूसरी जगह पे शेयर करते हैं then it's known as communication. Tele communication क्या होती है, कम्युनिकेशन एट अ डिस्टेंस, यानी कि दूर दराज इलाके तक हम कम्युनिकेशन करना है, जैसे टेलीफोनी, टेलीग्राफ, टेलीविज़न के ज़रिए हम टेली कम्युनिकेशन कर रहे होते हैं, ठीक है। एक फासले के ऊपर यानी कि करना, तो इसको हम बोलते हैं टेली कम्युनिकेशन। अब है हमारे पास डाटा कम्युनिकेशन, जो कि हमारी बुक का नेम है। Data communication is exchange of data between two devices via some form of transmission medium. Data communication क्या होती है कि ये डाटा को एक्सचेंज करना, ठीक है, in the form of 0 and 1 between two devices, दो डिवाइसेस के बीच में किसी, किसी भी ट्रांसमिशन मीडियम के जरिए, ठीक है। तो डाटा कम्युनिकेशन है हमारे पास डाटा को एक्सचेंज करना दो डिवाइसेस के बीच में किसी भी ट्रांसमिशन मीडियम के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास a simple communication model. In simple model often offered to as a transmission model a standard view model communication, ठीक है। इसमें क्या होता है कि information is sent in some form from and transmitter to the receiver, a transmitter which encode the message into signals. अब सिंपल मॉडल के अंदर क्या होता है, हमारे पास इंफॉर्मेशन को हम किसी भी एक ज़बान के अंदर सेंड करते हैं। फॉर एग्जांपल आप कह लें कि हमने इंग्लिश के अंदर अपनी इंफॉर्मेशन को जो है वो सेंड किया है ट्रांसमीटर के अंदर, ठीक है। अब ट्रांसमीटर कह सकते हैं, सेंडर कह सकते हैं, इनकोडर जो भी कर कह सकते हैं आप। यहाँ आपने सेंड किया है, किसको सेंड किया है, रिसीवर को, ठीक है। आपने रिसीवर को, आपने इंफॉर्मेशन अपनी को एक सेंडर से एक रिसीवर को सेंड किया है, ठीक है। अब क्या करेगा हमारा जो ट्रांसमीटर होगा यानी कि जो सेंडर होगा वो हमारे इस मैसेज को सिग्नल्स की फॉर्म में ट्रांसफर कर देगा, ठीक है। तो इसी चीज़ को हम सिंपल कम्युनिकेशन बोलते हैं। अब लोकल और रिमोट डाटा कम्युनिकेशन क्या होती है। Local data communication is considered to be local if the communication devices are present in the same building or similarly restricted geographical area. Local communication वो होती है अगर तो हम जो कम्युनिकेशन कर रहे हैं ना वो सिर्फ एक ही बिल्डिंग के बीच में हो या एक स्पेसिफिक एरिया के बीच में हो, यानी कि आप कह सकते हैं कि जैसे कि आ, हमारी ही गली में हो या हमारी ही बिल्डिंग में हो, यानी कि एक स्पेसिफिक एरिया हो जहाँ पे हमने कम्युनिकेशन करनी है, यानी कि वर्ल्ड वाइड ना हो, तो इस चीज़ को हम लोकल डाटा कम्युनिकेशन बोल रहे होते हैं। रिमोट डाटा क्या होता है, communication is considered remote if the devices are farther apart, ठीक है।
यहाँ पे हमारे पास हमारी जो आ, इसको हम तब बोलेंगे जब हमने दूर दराज की डिवाइस को साथ के साथ अटैच करना हो। इफेक्टिवनेस ऑफ डाटा कम्युनिकेशन क्या है हमारे पास, तो हमें इससे इफेक्टिवनेस क्या मिलेगी, तो the effectiveness of data communication system depend on four fundamental characteristics. तो ये फोर करेक्टरिस्टिक के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल है आपकी डिलीवरी टाइम से होती है आपकी, एक्यूरेसी आपको डाटा आपका जिस फॉर्म में आप सेंड करेंगे उसी में मिलेगा, टाइमलेस आपको टाइम के ऊपर मिलेगा, एंड जिटर। ये देखें इस तरीके से हमारे पास प्रोटोकॉल होता है। एक सेंडर होता है, वो अपने डाटा को सेंड कर रहा है किसे, ट्रांसमिशन मीडियम को। ट्रांसमिशन मीडियम को ये चीज़ दोबारा अपने रिसीवर को ये डाटा सेंड कर रहा होता है और ये हमारा मैसेज हो सकता है, ठीक है। अब है हमारे पास components of a data communication system. हमने डाटा कम्युनिकेशन के कंपोनेंट्स को यहाँ पे पढ़ना है। तो हमारे पास जो डाटा कम्युनिकेशन के कंपोनेंट्स हैं वो है message, sender, receiver, medium and protocol. इसको आपने याद कर लेना अच्छे तरीके से, ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछे जा सकते हैं। ईजी से एक होता है हमारा मैसेज जिसको हमने सेंड करना है, एक होता है सेंडर जिसने सेंड करना है, एक होता है रिसीवर जिसने रिसीव करना है, एक होता है मीडियम जिसके अंदर हमने सेंड करना है, एक होता है प्रोटोकॉल जो हमारा डाटा होता है। तो इनको डिटेल के साथ भी पढ़ सकते हैं। आपके पास ये लॉन्ग क्वेश्चन भी आएगा, ठीक है। कंपोनेंट्स ऑफ डाटा कम्युनिकेशन के ऊपर लॉन्ग क्वेश्चन भी आ सकता है। सबसे पहले तो मैसेज, मैसेज क्या चीज़ होगा, message is the content of the communication process. Message वो हमारा डाटा होगा जिसको हमने सेंड करना है, ठीक है। फाइल्स हो सकती हैं, डाटा हो सकता है, रिस्पॉन्स हो सकता है किसी भी चीज़ का। तो आपने एक चीज़ कर लेनी है कि फाइल्स या डाटा हमारे पास है। फिर है कि हमारे पास sender. A sender is one of the basic concept of communication information processing. आपने कह देना है कि a sender is that object that send our data, ठीक है। हमारे पास ये सेंडर हो गया। रिसीवर क्या हो गया, a receiver is that, a receiver is that device that receive our data, ठीक है। मीडियम क्या चीज़ हो गया, in the communication process a medium is a channel or a system communication, the means of by which information is transmitted between the speaker or the writer and the audience. यहाँ पर हमारे पास कम्युनिकेशन प्रोसेस के अंदर जो हमारा मीडियम होता है वो एक चैनल होता है, आप कह सकते हैं एक वायर होती है जिसके अंदर हमने डाटा को सेंड करना होता है, ठीक है। सेंडर ने जिसके अंदर डाटा को सेंड करना है वो वाला जो हमारा चैनल होगा ना, उस चीज़ को हम मीडियम बोल रहे होते हैं। वो वायर हो सकती है, वो कुछ भी हो सकता है। प्रोटोकॉल है, a communication protocol is a system of rules that allow two or more entities of communication system transmit information via any kind of variation of physical quantity, ठीक है। ये सेट ऑफ रूल्स होते हैं प्रोटोकॉल कि हमने किन रूल्स को फॉलो करते हुए अपने डाटा को सेंड करना है, ठीक है। लेक्चर नंबर टू हमारे पास आ गया है, इसमें हमने देखना है अब की डाटा कम्युनिकेशन टर्मिनोलॉजी।
फर्स्ट हमारे पास लिंक कनेक्ट करता है एडजेसेंट नोड्स को, नोड वायर्स को, केबल्स को, anything that physically connect two nodes, ठीक है। पाथ होता है हमारे पास end to end route within network. Circuit होता है द कंडक्ट, इसको आप छोड़ दें, इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। नेटवर्क है हमारे पास, नेटवर्क क्या है हमारे पास, network is a set of devices connected by communication links. हमारी जो नेटवर्क है ये कम्बिनेशन ऑफ डिवाइसेस होता है जो हमारे कम्युनिकेशन लिंक के साथ अटैच होते हैं। अब ये कंप्यूटर हो सकता है, प्रिंटर हो सकता है, कोई भी चीज़ हो सकती है। अब नेटवर्क को दो लाइंस के अंदर हमने डिवाइड किया, एक होती है लैंस, एक होती है वैंस, ठीक है। अब इसका एडवांटेज हमारे पास क्या होता है कि इसमें सिक्योरिटी हमें मिलती है, जैसे कि बैंक एटीएम के अंदर आपको सिक्योरिटी मिल रही होती है, डिस्ट्रीब्यूटेड आपको मिलेगा, फास्टर होगी इसके अंदर हमारी ट्रांसमिशन, सिक्योरिटी मिलेगी, कोलैबोरेशन होगा हमारे पास। इनके नाम याद कर लें आप। नेटवर्क क्राइटेरिया, क्राइटेरिया की बात की जाए तो हमारे पास network must be able to meet a criteria number of certain number of criteria. First of all हमारे पास परफॉर्मेंस होनी चाहिए, रिलायबिलिटी होनी चाहिए और सिक्योरिटी होनी चाहिए। परफॉर्मेंस के अंदर हमारे पास थ्रोपुट होना चाहिए और डिले होनी चाहिए। परफॉर्मेंस को हम देखते हैं, can be measured in many ways including trans transit and response time, depend upon number of factors, ठीक है। अब ये किस तरीके से बहुत से वे के साथ हम मेजर कर सकते हैं अपने परफॉर्मेंस को, जैसे कि ट्रांसिट और रिस्पॉन्स टाइम के ज़रिए, ठीक है। हमें कितनी जल्दी रिस्पॉन्स मिल रहा है, इस बेस के ऊपर हम चेक कर सकते हैं कि हमारी जो परफॉर्मेंस है वो कितनी अच्छी है। अब ये किस चीज़ पे डिपेंड करेगा, नंबर ऑफ़ यूज़र्स, जैसे कि अगर बहुत ज़्यादा यूज़र्स होंगे तो ज़्यादा ज़्यादा टाइम लगेगा, कम होंगे तो कम लगेगा। टाइप ऑफ ट्रांसमिशन मीडियम, आप जो वायर यूज़ कर रहे हैं जिसके अंदर डाटा सेंड कर रहे हैं वो कितनी फास्ट है, हार्डवेयर जो यूज़ आप कर रहे हैं वो कितना फास्ट है, सॉफ्टवेयर कैसा है, आपका नेटवर्क का क्राइटेरिया कैसा है, तो ये चीज़ के ऊपर आप डिपेंड करेंगे। नेक्स्ट नंबर पास रिलायबिलिटी। रिलायबिलिटी हमारे पास डिपेंड करती है मुख्तलिफ फैक्टर्स के ऊपर, जैसा कि फ्रिक्वेंसी ऑफ फेलियर, हमारे पास जो फ्रिक्वेंसी वो फेल तो नहीं हो रही, recovery time of a network after failure, जब हम हमारे बीच कोई एरर आ जाए तो उसका रिकवरी टाइम क्या होगा, ठीक है। फायर, थेफ्ट, चोरी होने का खतरा कितना ज़्यादा हो सकता है। सिक्योरिटी किस चीज़ के ऊपर डिपेंड कर रही है, अब हमारे पास सेंसिटिव डाटा के ऊपर, protection at a multiple levels, lower level होता है आपका password, user ID, upper level होता है हमारे पास इंक्रिप्शन। नेक्स्ट हमारे पास लेक्चर नंबर थ्री की बात करें तो protocols, rules that both the sender and receiver and all the intermediate devices need to follow to be able to communicate effectively. अब प्रोटोकॉल हमारे पास रूल्स होते हैं जो हमारे सेंडर और रिसीवर दोनों ने फॉलो करने होते हैं, और आप इन रूल्स को फॉलो करेंगे तभी आप अपने डाटा को सेंड कर सकेंगे। अदरवाइज आप डाटा तो सेंड कर सकते हैं लेकिन आप वैसा same to same data receive नहीं कर सकते, उसमें प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, ठीक है।
नेक्स्ट हमारे पास प्रोटोकॉल लेयरिंग की बात की जाए तो एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज क्या है। एडवांटेज क्या है, इसके अंदर मॉडुलरिटी होती है, सेपरेशन ऑफ सर्विस होता है और रिड्यूस कम्प्लिसिटी कम्प्लेक्सिटी और कॉस्ट को कम कर देता है। डिसएडवांटेज इसमें कोई भी नहीं है। अब इसमें प्रिंसिपल की बात की जाए तो एक होता है हमारे पास बाई डायरेक्शनल कम्युनिकेशन और दूसरा होता है two objects under each layer at both sides should be identical. हमारे पास है protocol layering, logical connections, imaginary connection between each layer. TCP over IP protocol suite, इसको हम जाते हैं आगे चलते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास डाटा की टाइप्स लिखी हुई हैं, वो लेयर्स लिखी हुई हैं, ठीक है। एप्लीकेशन होती है, presentation, session, transport, network, data link, physical, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास है what do we mean by the term session. Session से क्या मुराद है? Session is a period of time a user interface with an application. Session जो होता है हमारा वो पीरियड होता है जितनी देर हमारे यूज़र ने एप्लीकेशन को यूज़ किया है। The user session began with the when the user access application. ये जब ये तब शुरू हो रहा था जब उस बंदे ने अपनी एप्लीकेशन को ऑन किया है और एंड तब होता है जब वो एप्लीकेशन से बाहर निकल गया, ठीक है। जितनी देर तक उसने देखी एप्लीकेशन को वो हमारा होगा term session. How can I define data communication? Data communication को हम किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं? Data communication is exchange of data between two devices via some form of transmission medium. ये डेफिनेशन है इसकी, ठीक है। ट्रांसमिशन डाटा कम्युनिकेशन जो है हमारे डाटा का एक्सचेंज है दो डिवाइसेस के बीच में किसी भी ट्रांसमिशन मीडियम के साथ। How could it be more secure using distributed processing, ठीक है। ये किस तरीके से मुमकिन है कि जो आपकी डिस्ट्रीब्यूटेड प्रोसेसिंग है वो ज़्यादा सिक्योर है। In this case security is achieved by providing the user with limited access. इसमें क्या होता है कि हम अपने यूज़र जो होता है हमारे यूज़ कर रहा होता है इसको सिर्फ लिमिटेड सी एक्सेस देते हैं। इसका मतलब क्या है कि यूज़र जो है सिर्फ वही काम अलाउ कर सकता है जो हमारे सिस्टम डिज़ाइनर ने उसे अलाउ किया हो, ठीक है। जब वो वही काम करेगा तो वो दूसरी चीज़ों में एक्सेस नहीं कर पाएगा, जब एक्सेस नहीं कर पाएगा तो वो कुछ भी इलीगल वहाँ पे कर नहीं सकता। It's simple. जैसा कि बैंक एटीएम में क्या होता है कि user can not perform operation और डेटाबेस अदर देन प्रोवाइडेड। अब एटीएम के अंदर आप जस्ट वहाँ पे पासवर्ड लगा के अपने पैसे विड्रा कर सकते हैं, आप अपने अकाउंट्स को के अंदर जाके इंटरफेयर नहीं कर सकते, उसमें कुछ चेंजिंग नहीं कर सकते। जस्ट आप एटीएम वगैरह का पिन वगैरह चेंज कर सकते हैं और जो एक्सेस आपको दी हुई है आप वहाँ तक जा सकते हैं, आप कोडिंग के अंदर नहीं जा सकते। हमारे पास है what are the advantages of networking. Networking के हमारे पास एडवांटेज क्या हो सकते हैं? Files can be stored on a central computer, allow data to be shared throughout an organization. इसमें हम अपनी फाइल्स को शेयर कर सकते हैं, ठीक है, फाइल्स का बैकअप कर सकते हैं ईजीली, नेटवर्क को सिक्योरिटी दे सकते हैं, ठीक है, सॉफ्टवेयर रिसोर्सेज को हम मैनेज कर सकते हैं, नेटवर्क वर्जन जो है उनको हम यूज़ कर सकते हैं, एक्सपेंसिव डिवाइसेस हैं जो उनको भी हम शेयर कर सकते हैं, हर कंप्यूटर के लिए अलहदा अलहदा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, उसको हम शेयर कर लेंगे।
What are different factors to choose a network topology? Next चलते हैं हम यहाँ पे। What is the relative status of the device to be linked? The geographical area in which our devices are present in the relative status of devices. ये हमारे पास जियोग्राफिकल एरिया होता है जहाँ पे हमारी जो डिवाइसेस हैं वो रिलेटिव होती हैं अपनी डिवाइसेस के साथ। अब हब की डेफिनेशन क्या होती है? हब जो है एक कॉमन कनेक्शन पॉइंट है अब हमारे नेटवर्क के बीच में, ठीक है। Hub are mostly use to connect segments of LAN. ये लैंस के सेगमेंट को यूज़ कर को आपस में कनेक्ट कर रहा होता है। जैसे हमारे वाईफाई के ऊपर हब नहीं लगी होती जहाँ पर हमने अपने डिवाइसेस के कनेक्शंस लिए होते हैं, उसको हम बोलते हैं। Hub contain multiple ports, hub के अंदर काफ़ी ज़्यादा पोर्ट्स होती हैं, ठीक है। वो एक एक छोटी सी डिवाइस लगा के जाते हैं वहाँ पे, फिर उसके बाद हमारी वायर को लगा देते हैं, जो हमारी डिवाइस की वायर होती है वो उस हब के अंदर लगा देते हैं, ठीक है। When a packet arrive at one port, it is copied to the other ports and all the segments of the line can see all the packets. So वहाँ पे हमारे जो डाटा है वो हमारे वाईफाई को नेट को सेंड कर रहा होता है हमारे पास। नेक्स्ट है हमारे पास यहाँ पे, इसको स्किप करते हैं, इंपॉर्टेंट देखते हैं हमारे पास। What is the difference between radio and microwaves? Radio और माइक्रोवेव के अंदर क्या डिफरेंस है? Although there is no clear out discrimination between radio और माइक्रो, एक्चुअली में तो इन दोनों में इतना खास कोई भी डिफरेंस है नहीं, लेकिन electromagnetic waves ranging in frequency between three hertz to one hertz. Electromagnetic waves जो होती हैं ना, उनकी फ्रिक्वेंसी जो होती है वो तीन हर्ट्ज से एक हर्ट्ज तक होती है नॉर्मली, जिसको हम रेडियो वेव्स बोलते हैं। वेव्स रेंगिंग फ्रिक्वेंसी बिटवीन, लेकिन जो वेव्स की रैंकिंग होती है वो एक हर्ट्ज से तीन सौ गीगा हर्ट्ज तक होती है, जिसको हम माइक्रो माइक्रोवेव्स बोल रहे होते हैं, ठीक है। हमारी जो रेडियो वेव्स की फ्रिक्वेंसी है वो तीन किलो हर्ट्ज से एक किलो हर्ट्ज तक रहती है, लेकिन माइक्रो माइक्रोवेव की एक से लेकर तीन सौ तक होती है, ठीक है। रेडियो वेव्स जो हैं वो हमारी मल्टीकास्टिंग कम्युनिकेशन में यूज़ हो रही होती हैं, लेकिन हमारी जो आ, हाँ रेडियो वेव्स हमारी मल्टी कम्युनिकेशन में यूज़ हो रही होती हैं, जैसे कि नेक्स्ट आ रहे हैं हमारे पास what is the difference between radio and microwaves. Radio और माइक्रोवेव्स के बीच में क्या डिफरेंस है हमारे पास? आ, इसको हमने पढ़ लिया है, सॉरी, हमने देखना है कि इंटरनेट और इंटरनेट के अंदर क्या डिफरेंस है हमारे पास। Internet, the internet is a system of linked network that are worldwide in scope and facilitated data communication services such as remote logging, file transfer, electronic mail, the World Wide Web and new groups. हमारे पास अब जो इंटरनेट होता है ना, वो हमारे काफ़ी ज़्यादा नेटवर्क्स को उसने आपस में लिंक किया होता है, ज्वाइन किया होता है। अब इससे हमें क्या फैसिलिटी मिलती है कि हम अपनी फाइल्स को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, अपनी मेल्स को सेंड कर सकते हैं और वर्ल्ड वाइड किसी भी न्यूज़ ग्रुप के अंदर या किसी भी चीज़ को, किसी भी वर्ल्ड वेब को हम एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। हमारे पास जो अब इंटरनेट वेबसाइट्स हैं वो हमारे पास personal, educational, political, economical resources, ठीक है, वो सारी की सारी चीज़ें हमारी प्लानट में जो हैं वो हमें सेंड कर रही होती है, उसमें हमें हर चीज़ का पता चल जाता है। अब हमारे पास inter intranet a network based of TCP over IP protocol belonging to an organization usually a corporation accessible only by organization members employees. हमारे पास इंटरनेट अब क्या चीज़ है कि ये एक टेक्नोलॉजी है जो कि TCP over IP protocol को यूज़ कर रही होती है, ठीक है। ये एक ऑर्गेनाइजेशन में यूज़ होती है जो कि सिर्फ उनके मेंबर्स, एम्प्लॉयज़ और अथॉराइज तक ही महदूद होती है।
हब और स्विच के बीच में ये लॉन्ग क्वेश्चन है, आप इसको रीड कर सकते हैं। ओ I S I models की लेयर्स को आप यूज़ कर देख सकते हैं। इसके बाद हम आते हैं what is the difference between WEP and G R P S. Wireless Application Protocol, a secure specification that allows user to access information instantly via handheld wireless device such as mobile phones. Wireless. Uh, ये यहाँ से इसका डिफरेंस तो नहीं है, चलिए इसे छोड़ दें इस क्वेश्चन को, आगे आते हैं। नेक्स्ट हमारे पास what are routers, repeaters and bridges. Router, repeater और ब्रिजेस क्या चीज़ है? अब रूटर्स जो हैं हमारे relay packets among multiple interconnections networks. Router is device that determine the next network point to which data packet should be forward. हमारे पास जो हमारा रूटर होता है ना, वो इस चीज़ को देख रहा होता है कि जो अब जो मेरे पास डाटा आ गया है उसको मैंने जो नेक्स्ट पैक, उसको जो नेक्स्ट वहाँ पे सेंड करना है वो कौन सा पैकेट होना चाहिए, उसकी डेस्टिनेशन क्या होनी चाहिए, यानी कि किस जगह पे मैंने सेंड करना है। Router create a maintain a table of the available routes and use information to determine best route for the given data. अब ये क्या करता है कि ये सबसे पहले तो आपकी डाटा को देखता है, उसके बाद आप, आपकी जो डेस्टिनेशन को जब वो फाइंड कर लेता है उसके लिए फिर बाद में बेस्ट रूट को फाइंड करता है कि इसके लिए कौन सा रूट सबसे बेस्ट होगा। नेक्स्ट हमारे पास what do we mean by capacity of channels. Capacity of channels क्या मुराद है? चैनल कैपेसिटी का मतलब है कि the maximum possible information transfer rate through channel. ठीक है, जितना ज़्यादा हो सके उतना इंफॉर्मेशन का ट्रांसफ़र हमारे चैनल के अंदर, इस चीज़ को हम बोलते हैं capacity of the channel. Next हमारे पास what is remote data communication. Remote data communication क्या चीज़ होती है? Data communication is consider remote if the device are farther apart. चाहिए उसकी डेस्टिनेशन क्या होनी चाहिए, यानी कि किस जगह पे मैंने सेंड करना है। Router create a maintain a table of the available routes and use information to determine best route for the given data. अब ये क्या करता है कि ये सबसे पहले तो आपकी डाटा को देखता है, उसके बाद आप, आपकी जो डेस्टिनेशन को जब वो फाइंड कर लेता है उसके लिए फिर बाद में बेस्ट रूट को फाइंड करता है कि इसके लिए कौन सा रूट सबसे बेस्ट होगा। नेक्स्ट हमारे पास what do we mean by capacity of channels. Capacity of channels क्या मुराद है? चैनल कैपेसिटी का मतलब है कि the maximum possible information transfer rate through channel. ठीक है, जितना ज़्यादा हो सके उतना इंफॉर्मेशन का ट्रांसफ़र हमारे चैनल के अंदर, इस चीज़ को हम बोलते हैं capacity of the channel. Next हमारे पास what is remote data communication. Remote data communication क्या चीज़ होती है? Data communication is consider remote if the device are farther apart. Next आ रहे हैं हमारे पास what is the difference between radio and microwaves. Radio और माइक्रोवेव्स के बीच में क्या डिफरेंस है हमारे पास? इसको हमने पढ़ लिया है, सॉरी, हमने देखना है कि इंटरनेट और इंटरनेट के अंदर क्या डिफरेंस है हमारे पास।
Internet, the internet is a system of linked network that are worldwide in scope and facilitated data communication services such as remote logging, file transfer, electronic mail, the World Wide Web and new groups. हमारे पास अब जो इंटरनेट होता है ना वो हमारे काफ़ी ज़्यादा नेटवर्क्स को उसने आपस में लिंक किया होता है, ज्वाइन किया होता है। अब इससे हमें क्या फैसिलिटी मिलती है कि हम अपनी फ़ाइल्स को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, अपनी मेल्स को सेंड कर सकते हैं और वर्ल्ड वाइड किसी भी न्यूज़ ग्रुप के अंदर या किसी भी चीज़ को, किसी भी वर्ल्ड वेब को हम एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। हमारे पास जो अब इंटरनेट वेबसाइट्स हैं वो हमारे पास personal, educational, political, economical resources, ठीक है, वो सारी की सारी चीज़ें हमारी प्लानट में जो हैं वो हमें सेंड कर रही होती है, उसमें हमें हर चीज़ का पता चल जाता है। अब हमारे पास inter intranet a network based of TCP over IP protocol belonging to an organization usually a corporation accessible only by organization members employees. हमारे पास इंटरनेट अब क्या चीज़ है कि ये एक टेक्नोलॉजी है जो कि TCP over IP protocol को यूज़ कर रही होती है, ठीक है। ये एक ऑर्गेनाइजेशन में यूज़ होती है जो कि सिर्फ उनके मेंबर्स, एम्प्लॉयज़ और अथॉराइज तक ही महदूद होती है। हब और स्विच के बीच में ये लॉन्ग क्वेश्चन है, आप इसको रीड कर सकते हैं। ओ I S I models की लेयर्स को आप यूज़ कर देख सकते हैं। इसके बाद हम आते हैं what is the difference between WEP and G R P S. Wireless application protocol, a secure specification that allow user to access information instantly via handheld wireless device such as mobile phones. Wireless. Uh, ये यहाँ से इसका डिफरेंस तो नहीं है, चलिए इसे छोड़ दें इस क्वेश्चन को, आगे आते हैं। नेक्स्ट हमारे what are routers, repeaters and bridges. Router, repeater और ब्रिजेस क्या चीज़ है? अब रूटर जो है हमारे relay packets among multiple interconnections networks. Router is device that determine the next network point to which data packet should be forward. हमारे पास जो हमारा रूटर होता है ना वो इस चीज़ को देख रहा होता है कि जो अब जो मेरे पास डाटा आ गया है उसको मैंने जो नेक्स्ट पैक, उसको जो नेक्स्ट वहाँ पे सेंड करना है वो कौन सा पैकेट होना।